देशभर में आज मनाई जा रही है ईद, मस्जिदों में अदा की जाएगी नमाज, लोग एक दूसरे को दे रहे हैं मुबारकबाद।
दिल्ली की जामा मस्जिद में सुबह से नमाजियों की भीड़ उमड़ी, लोगों ने एक दूसरे को ईद की मुबारकबाद दी और नमाज अदा की।
ईद उल फितर से पहले मुंबई के बाजारों में उमड़ी लोगों की भीड़, खरीदारी करते नजर आए।
कोलकाता में भी ईद के मौके पर बाजारों में दिखी रौनक, लोग खरीदारी करते नजर आए।
जम्मू कश्मीर के पुंछ में सेना पर हुए आतंकवादी अटैक में सामने आया पाकिस्तानी कनेक्शन, पांच से लेकर तीन आतंकवादी थे पाकिस्तानी।
सोर्सेस के मुताबिक ट्रक से मिले दो ग्रेनेड पिन, स्टिकी बम से किया गया था सेना के ट्रक पर अटैक।
आतंकवादियों ने सेना के ट्रक पर छत्तीस राउंड फायरिंग की, कटरा आतंकवादी हमले जैसा पैटर्न आया सामने।
एन आई ए के टीम स्पॉट से सबूत कलेक्ट करने में जुटी फॉरेंसिक टीम ने भी मौके से सैंपल जमा किए।
अब तक करीब दस संदिग्धों को लिया गया हिरासत में, एन आई ए, सेना और पुलिस कर रही है पूछताछ।
पुंछ के जंगलों में सेना का सर्च ऑपरेशन जारी, हेलीकॉप्टर, ड्रोन और स्निफर डॉग्स की मदद से की जा रही आतंकवादियों की तलाश।
गृह मंत्रालय और एन आई ए को भेजी गई है आई बी की रिपोर्ट, एन आई ए सभी तथ्यों की कर रही है जांच।
आतंकी हमले पर बोले फारूक अब्दुल्ला, कहीं ना कहीं तो गलती हुई है जिससे हमारे जवान शहीद हुए।
कांग्रेस प्रवक्ता पवन खेड़ा ने जम्मू कश्मीर में नॉर्मल सिचुएशन के दावे को बताया झूठ, कहा कि जवान शहीद होते हैं और सरकार एक शब्द तक नहीं कहती।
संजय राउत ने आतंकी हमले का कर्नाटक चुनाव से जोड़ा कनेक्शन, कहा पूरी सरकार चुनाव में बिजी है, आतंकवादियों ने मौके का फायदा उठाकर अटैक किया।
आर जे डी नेता शिवानंद तिवारी का मोदी सरकार पर अटैक, कहा कि सरकार दावे बड़े बड़े करती है लेकिन आतंकी हमलों पर नहीं लगा सके रोक।
जम्मू कश्मीर राजौरी में बी जे पी कार्यकर्ताओं का प्रदर्शन, पुंछ में हुए आतंकी हमले के खिलाफ प्रदर्शन किया।
श्रीनगर में भी बी जे पी कार्यकर्ताओं ने हमले के खिलाफ किया प्रदर्शन, पाकिस्तान का पुतला फूंका।
जम्मू कश्मीर के पूर्व सी एम कविंद्र गुप्ता का दावा, हमले के जिम्मेदार आतंकवादी या तो पकड़े जाएंगे या फिर मारे जाएंगे।
आतंकी हमले में शहीद पंजाब के चार जवानों के परिवार वालों को एक एक करोड़ देगी भगवंत मान सरकार।
जम्मू कश्मीर के पूर्व राज्यपाल satyapal malik को सी बी आई ने किया तलब, बीमा घोटाले मामले में पूछताछ के लिए भेजा नोटिस।
सी बी आई satyapal malik से अट्ठाईस अप्रैल को दोपहर डेढ़ बजे करेगी पूछताछ, मलिक के आर के पुरम निवास में ही पूछताछ का समन।
सी बी आई के नोटिस पर बोले satyapal malik, मैंने सच बोलकर कुछ लोगों के पाप उजागर किए, इसीलिए मुझे तलब किया गया।
पूर्व राज्यपाल satyapal malik ने दिया ट्वीट, लिखा कि किसान का बेटा हूं, घबराऊंगा नहीं, सच्चाई का साथ दूंगा, मैं किसान का बेटा हूं, घबराऊंगा नहीं।
माफिया अतीक की पत्नी shaista parveen नहीं करेगी सरेंडर, वकील विजय मिश्रा ने खबरों को बताया अफवाह।
सूत्रों के मुताबिक shaista ने अतीक के पुराने वकीलों को बदला, पुलिस के रडार पर हैं पुराने वकील।
अतीक के फरार गुर्गे guddu muslim की धमकी भरी चिट्ठी, लखनऊ के देवेंद्र तिवारी को बीस लाख रुपए प्रयागराज पहुंचाने के लिए कहा।
guddu muslim ने चिट्ठी में लिखा, atiq ahmed जरूर मर गया लेकिन अभी उसका गैंग जिंदा है।
atiq ahmed के शूटर्स का नया वीडियो, अतीक के बेटे अली के साथ दिखे शूटर अरमान, गुलाम, guddu muslim और असद दो हज़ार बाईस का वीडियो।
अतीक मर्डर के बहाने असदुद्दीन ओवैसी ने फिर खेला मजहबी कार्ड, बोले कि पुलिस कस्टडी में मुसलमानों को मार दिया गया, देश और प्रदेश के मुखिया बताएं क्या हो रहा है।
असदुद्दीन ओवैसी ने शूटर्स को बताया आतंकी, कहा हमलावरों पर क्यों नहीं लगा यू ए पी ए।
असदुद्दीन ओवैसी ने अतीक के हत्यारों की नाथूराम गोडसे से तुलना की, कहा कि गोडसे के पद चिन्हों पर चल रहे हैं।
असदुद्दीन ओवैसी का सवाल, शूटर्स के पास आठ आठ लाख की पिस्टल कैसे आई, एक हाथ से सिर्फ प्रोफेशनल शूटर कर सकता है फायर।
मुख्तार अंसारी की पत्नी के खिलाफ लुकआउट नोटिस जारी किया गया, गिरफ्तारी के लिए मऊ और गाजीपुर में ताबड़तोड़ छापेमारी।
तीन थानों की पुलिस फोर्स सभी संवादित ठिकानों पर डाल रही है दबिश, पुलिस को डर कहीं विदेश न भाग जाए अफशां अंसारी।
मोहित जायसवाल अपहरण कांड में अब पांच मई को होगी सुनवाई, आज नहीं हो सकी है सुनवाई। अतीक का बेटा उमर अपहरण केस का मुख्य आरोपी।
लखनऊ की हजरतगंज पुलिस ने तौकीर अहमद को हिरासत में लिया। मोहित जायसवाल मामले पर करेगी पूछताछ। उमर और तौकीर एक साथ जेल में बंद थे।
राहुल गांधी आज खाली करेंगे बारह तुगलक लेन का सरकारी आवास, लोकसभा सचिवालय के अधिकारी को सौंपेंगे बंगले की चाबी।
मोदी सरनेम मामले में दो साल की सजा के बाद खत्म हुई राहुल गांधी की लोकसभा सदस्यता। सचिवालय ने बाईस अप्रैल तक बंगला खाली करने का दिया था नोटिस।
सी एम गहलोत के इशारों इशारों में पायलट को नसीहत, ऐसा कुछ नहीं करना चाहिए जिससे पार्टी को नुकसान हो।
राहुल के समर्थन में फिर बोले अशोक गहलोत, भारत जोड़ो यात्रा की सफलता की वजह से सरनेम केस दोबारा खोला गया।
कांग्रेस नेता दिग्विजय सिंह ने उज्जैन में महाकाल से की प्रार्थना, कहा है कि महाकाल कांग्रेस में दूसरा ज्योतिरादित्य सिंधिया ना पैदा हो।
ज्योतिरादित्य सिंधिया ने भी दिग्विजय पर किया ट्वीट करके अटैक, लिखा है महाकाल दिग्विजय सिंह जी जैसे देश विरोधी मध्य प्रदेश का बंटवारा करने वाले भारत में दोबारा पैदा ना हो।
कर्नाटक के बीदर में जे पी नड्डा ने किया रोड शो, कहा कि समाज को बांटते बांटते कांग्रेस खुद इतनी बढ़ गई है कि कुछ नहीं बचा।
पी एम मोदी के फोन करने पर गदगद हुए के एस ईश्वरप्पा, कहा कर्नाटक की जीत के लिए सब मिलकर करेंगे काम।
कांग्रेस नेता जगदीश शेट्टार बोले, बी जे पी ने मेरे स्वाभिमान को ठेस पहुंचाई है, कांग्रेस में जाने के बाद भी हुबली के लोगों से पहले जैसा रिश्ता।
एन सी पी नेता जितेंद्र आव्हाड का विवादित बयान, कहा लगता है दंगों के लिए मनाई जाती है रामनवमी और हनुमान जयंती।
जितेंद्र आव्हाड ने कहा कि आने वाले साल धार्मिक दंगों के साल होंगे, दंगों की वजह से शहरों का माहौल हुआ जहरीला।
चौबीस अप्रैल को मध्य प्रदेश के दौरे पर जाएंगे पी एम मोदी, उन्नीस हजार करोड़ से ज्यादा की परियोजनाओं की रखेंगे आधारशिला।
पच्चीस अप्रैल को केरल जाएंगे पी एम, तिरुवनंतपुरम में वंदे भारत एक्सप्रेस को हरी झंडी दिखाएंगे, कई परियोजनाओं की रखेंगे आधारशिला।
उत्तर प्रदेश के अयोध्या में लखनऊ गोरखपुर राजमार्ग पर यात्री बस और ट्रक की टक्कर, छह लोगों की मौत।
सूचना मिलते ही पुलिस मौके पर पहुंचकर लोगों को अस्पताल ले गई, कई लोगों की हालत गंभीर।
पश्चिम बंगाल के नॉर्थ दीजनापुर में दिल दहलाने वाली घटना, छात्रा के साथ रेप और मर्डर के बाद भड़का लोगों का गुस्सा।
छात्रा के परिवार वालों ने इंसाफ की मांग को लेकर प्रदर्शन किया, पुलिस ने प्रदर्शनकारियों पर जमकर लाठियां चलाई।
पुलिस और प्रदर्शनकारियों की झड़प में चले बम, प्रदर्शनकारियों ने पुलिस पर किया पथराव।
पुलिस परिवार वालों से छात्रा का शव जबरन छीन कर ले गई, पूरे इलाके में इस वक्त जबरदस्त तनाव।
दिल्ली की साकेत कोर्ट कैंपस में फायरिंग से हड़कंप, एक महिला और मुंशी को लगी गोली।
दिल्ली पुलिस ने फायरिंग करने वाले वकील को पकड़ा, पैसों के लेन देन की वजह से गोली मारी।
दिल्ली फायरिंग को लेकर सी एम केजरीवाल का एल जी पर निशाना, कहा अगर काम नहीं संभल रहा तो इस्तीफा दें।
कांग्रेस ने भी दिल्ली की कानून व्यवस्था पर उठाए सवाल, कहा कि लोग सड़कों पर निकलने से डरते हैं।
कोलकाता में एक प्लास्टिक गोदाम में देर रात लगी आग, देखते देखते पूरे गोदाम को चपेट में लिया।
फायर ब्रिगेड ने आग पर काबू पाया, गोदाम से सभी लोगों को निकाला गया, किसी को हताहत होने की खबर नहीं।
आंध्र प्रदेश के गुंटूर में एक प्राइवेट कंपनी में लगी आग, इलाके में मची अफरा तफरी।
दमकल की गाड़ियों ने आग पर काबू पाया, काफी नुकसान की आशंका।
कुपवाड़ा के खूनी नाला पर फंसे तीन सौ यात्रियों का रेस्क्यू, पुलिस की अगुवाई में किया गया अभियान।
मोहाली के डेरा बस्सी में टंकी की सफाई के दौरान जहरीली गैस का रिसाव हुआ, टंकी में घुसे चार लोगों की मौत।
पुलिस मामले की जांच में जुटी, कहा दोषी पाए जाने वालों के खिलाफ सख्त कार्रवाई करेंगे।
छत्तीसगढ़ के बीजापुर में एस टी एफ ने नक्सल कैंप का भंडाफोड़ किया, भारी मात्रा में डेटोनेटर और विस्फोटक बरामद।
नक्सलियों के कैंप से आई ई डी भी मिले, सुरक्षा बलों ने किया निष्क्रिय।
मुंबई ठाणे ईस्टर्न एक्सप्रेसवे पर कल लगा भारी ट्रैफिक जैम, रेंगती नजर आई गाड़ियां।
हरियाणा के रोहतक में मंडियों में जगह न होने से किसान परेशान, खुले में गेहूं डालने को हुए मजबूर।
गेहूं सड़क पर डाले जाने से रास्ता हुआ एक तरफा, आने जाने वालों को परेशानी हुई।
बागेश्वर धाम के पीठाधीश्वर धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री का आज भोपाल दौरा, भगवान परशुराम की जयंती के मौके पर आएंगे।
भोपाल में भगवान परशुराम जयंती पर कई कार्यक्रमों का होगा आयोजन। धीरेन्द्र शास्त्री नौ बजे कार्यक्रम में शामिल होंगे।
चारधाम यात्रा के लिए अब तक सोलह लाख लोगों ने कराया रजिस्ट्रेशन, उत्तराखंड के सी एम धामी ने दी जानकारी।
उत्तराखंड में बद्रीनाथ यात्रा की तैयारियां जोरों पर, बद्रीपुरी में सजाने लगा है गोवा कॉलेज ऑफ आर्ट के छात्रों का जत्था बद्रीनाथ धाम पहुंचा।
यात्रा के लिए बद्रीनाथ मंदिर के रास्ते से लगने वाले दीवारों को किया जाएगा पेंट, गोवा से बनाकर लाए गए हैं डिजाइन।
देश भर में कोरोना संक्रमण के ग्यारह हजार छह सौ बयानवे नए मामले सामने आए हैं। एक दिन में अट्ठाईस कोरोना पीड़ितों की जान गई है।
हरियाणा में तेजी से फैल रहा कोरोना का संक्रमण, एक दिन में एक हजार तीन सौ अड़तालीस नए मामले दर्ज।
दिल्ली से सटे गुरुग्राम और फरीदाबाद में एक तिहाई मामले आए सामने। गुरुग्राम में पांच सौ अट्ठानवे और फरीदाबाद में एक सौ उनसठ नए केस रिकॉर्ड।
महाराष्ट्र में पिछले चौबीस घंटे में कोरोना के नौ सौ तिरानवे नए मामले दर्ज हुए, पांच कोरोना पीड़ितों की मौत हुई।
मुंबई में लगातार चौथे दिन दो सौ से ज्यादा कोरोना केस, पिछले चौबीस घंटे में दो सौ छब्बीस मामले सामने आए, दो कोरोना पीड़ितों की मौत।
कोरोना के बढ़ते केस को लेकर केंद्र का आठ राज्यों को निर्देश, टेस्टिंग, जीनोम सीक्वेंसिंग और जागरूकता पर करें फोकस।
रूसी एयरफोर्स ने यूक्रेन की सीमा से सटे अपने ही बेलोग्राद शहर पर बम गिराया। रिहायशी इलाके में बम गिरने से दो नागरिक घायल हुए।
रूसी सेना ने बाद में मानी गलती, कहा रूसी विमान ने गलती से अपने ही इलाके में गिरा दिया था बम।
अमेरिकी यूक्रेन की सेना को देगा अब्राहम टैंक्स की ट्रेनिंग, अमेरिकी रक्षा मंत्री लॉयड ऑस्टिन ने ऐलान किया।
मैक्सिको ने तजाकिस्तान को बेचा राष्ट्रपति का लग्जरी विमान, तजाकिस्तान ने बोइंग सात आठ सात विमान के लिए दिए नौ करोड़ बीस लाख डॉलर।
भारतीय विदेशी मुद्रा भंडार में बढ़ोतरी जारी, एक अरब पैंसठ करोड़ डॉलर की बढ़ोतरी दर्ज।
भारतीय विदेशी मुद्रा भंडार पांच सौ छियासी अरब इकतालीस करोड़ डॉलर पर पहुंचा, आर बी आई ने जारी की चौदह अप्रैल को खत्म हुए हफ्ते की रिपोर्ट।
I P L में आज दो मुकाबले खेले जाएंगे। लखनऊ में गुजरात टाइटंस और लखनऊ सुपर जायंट्स की होगी टक्कर। दोपहर साढ़े तीन बजे से शुरू होगा मैच।
मुंबई में आज के दूसरे मुकाबले में मुंबई इंडियंस और पंजाब किंग्स की होगी भिड़ंत, शाम साढ़े सात बजे से खेला जाएगा मैच।
I P L में कल खेले गए मैच में चेन्नई ने हैदराबाद को सात विकेट से हराया। पॉइंट्स टैली में तीसरे नंबर पर पहुंची सी एस के।
सनराइजर्स हैदराबाद ने चेन्नई सुपर किंग्स के सामने एक सौ पैंतीस रनों का दिया था टारगेट, चेन्नई की टीम उन्नीसवें ओवर में एक सौ अड़तीस रन बनाकर जीत लिया मैच।
चेन्नई की तरफ से ड्वेन कॉनवे ने नाबाद सतहत्तर रनों की पारी खेली। ऋतुराज गायकवाड़ ने पैंतीस रन बनाए।
रविंद्र जडेजा को मिला प्लेयर ऑफ the match का अवार्ड, जडेजा ने चार ओवर में बाईस रन देकर तीन विकेट झटके।
I P L में महेंद्र सिंह धोनी के नाम के एक रिकॉर्ड और कैच स्वीपिंग, स्टंपिंग और रनआउट के जरिए दो सौ बार बल्लेबाज को आउट करने वाले पहले खिलाड़ी बने।
I P L दो हज़ार तेईस का फाइनल और प्लेऑफ का शेड्यूल जारी, अट्ठाईस मई को अहमदाबाद के नरेंद्र मोदी स्टेडियम में होगा फाइनल।
चेन्नई में तेईस मई को क्वालिफायर खेला जाएगा। क्वालिफायर एक से लेकर चौबीस मई को होगा एलिमिनेटर और छब्बीस मई को अहमदाबाद में होगा क्वालिफायर टू।
ईद से एक दिन पहले रिलीज हुई सलमान खान की किसी का भाई किसी की जान, बॉक्स ऑफिस पर धमाल मचाने की उम्मीद।
तब्बू ने पूरी की आगामी फिल्म औरों में कहा दम था की शूटिंग, अजय देवगन भी अहम भूमिका में नजर आएंगे।
शाहरुख खान की आगामी फिल्म जवान में दिखेंगे तेलुगु सुपरस्टार अल्लू अर्जुन, पहले किया था काम करने से इनकार।